Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज के वीडियो में मैं आपको एक नुस्खा बता रही हूँ जिससे आप आसानी से पता लगा पाएंगे कि आपके गर्भ में एक लड़का पल रहा है या एक लड़की पल रही है। ये नुस्खा पुराने ज़माने से प्रचलित है और आज भी गांव की महिलाएं इस नुस्खे को आजमाती हैं और घर पर ही ये पता लगाती हैं कि गर्भ में लड़का है या लड़की। तो जानने के लिए वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखें और अगर चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही बेल आइकन क्लिक करके ऑल पर दबाना बिल्कुल ना भूलें ताकि मैं कोई भी वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जान लेते हैं कि आपको करना क्या है। तो इसके लिए आपको अपने मॉर्निंग के फर्स्ट यूरिन को एक बाउल में या फिर किसी डिस्पोजेबल में ले लेना है और जिस चीज़ में आप इस यूरिन को ले रही हैं वो बिल्कुल क्लीन होना चाहिए, साफ़ सुथरा होना चाहिए। इसके बाद आपको एक माचिस की तिली लेनी है और माचिस की जो तिली का ऊपर वाला हिस्सा होता है, जहाँ बारूद लगा होता है, जहाँ से तिली जलती है, वो वाला हिस्सा आपको यूरिन में डाल देना है और इसे 30 मिनट यानी कि आधे घंटे के लिए डाल कर रखना है। उसके बाद उस माचिस की तिली को जलाना है और एक बात का ध्यान रखना है कि उस तिली को आप जैसे ही यूरिन से निकालते हैं उसी वक्त आपको उसको नहीं जलाना है, उसे सुखा लेना है। 10 से 15 मिनट के बाद वो तिली अच्छे से सूख जाते हैं। जब वो अच्छे से सूख जाए फिर उसे आप जलाएं और अगर वो माचिस की तिली जल जाती है तो माना जाता है कि आपको लड़का होगा और वहीं अगर वो तिली नहीं जलती है तो आप मान सकती हैं कि आपको लड़की होगी। ये नुस्खे लोग आजमाते हैं अपने मन की उत्सुकता को कम करने के लिए। गांव में इसे बहुत ज़्यादा माना जाता है, ये गांव में बहुत ज़्यादा प्रचलित नुस्खा है, लेकिन इसका कोई भी साइंटिफिक प्रमाण नहीं है। कोई भी नुस्खा जो होता है वो 100% सही नहीं होता है। तो फ्रेंड्स, वीडियो को देखकर कोई भी गलत कदम ना उठाए, वीडियो को बस अपने मन की उत्सुकता को दूर करने के लिए देखें। और अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसे ही वीडियोज़ के साथ मैं मिलती रहूँगी, तब तक के लिए बाय।